नमस्कार, मैं हूं आपके साथ abhishek pundir। मुकेश अंबानी के बेटे anant ambani की शादी हुई। शादी में तमाम हस्तियों को न्योता भेजा गया, लेकिन उनका जिक्र नहीं करेंगे। आज करेंगे अंबानी की शादी में पॉलिटिकली क्या हुआ, राजनीतिक तौर पर क्या हुआ, क्योंकि मुकेश अंबानी ने न्योता तो सबको भेजा था, लेकिन कुछ नेता नहीं पहुंचे, जिनमें से पहला नाम है लीडर ऑफ अपोजिशन राहुल गांधी का। राहुल गांधी के घर खुद मुकेश अंबानी न्योता लेकर पहुंचे थे, लेकिन राहुल गांधी नहीं पहुंचे। लेकिन उनके अलायंस के जो नेता हैं वो तमाम नेता इस शादी में पहुंचे। वो लालू प्रसाद यादव हों, तेजस्वी यादव हों, एम के स्टालिन हों, mamatabanerjee हों, akhileshyadav हों, सब पूरे परिवार के साथ अंबानी जी की शादी में जो है पहुंचे थे। इसी बात से अब राजनीति में बवाल मच गया है और कहा जाने लगा है कि क्या राहुल गांधी को ठेंगा दिखा दिया है विपक्ष ने। कुछ भी हो, अंबानी जी से संबंध खराब नहीं करेंगे। भले ही जब राजनीतिक बयानबाजी की बात आती है, चुनाव आते हैं, मोदी को घेरने की बात आती है, तो भले ही ये सभी उद्योगपतियों का नाम लेकर, अंबानी अडानी का नाम लेकर मोदी को, बीजेपी को घेरने की कोशिश करते हैं, लेकिन इनका दोहरा चरित्र सामने आ गया और अब इसी चरित्र पर लोग तरह-तरह के ट्वीट कर विपक्ष के जो गठबंधन है, इन नेताओं की जो है वो पोल खोल रहे हैं। lalu yadav जब जांच की बात आती है तब वो व्हील चेयर पर होते हैं, बीमार होते हैं, लेकिन जब अंबानी जी की शादी में पहुंचने की बात होती है तब वो बड़े आराम से जाते हैं और वहां हंसी खुशी सबसे हाथ मिलाते हैं, बातचीत करते हैं। lalu yadav पूरे परिवार के साथ, राबड़ी देवी, उनकी बेटी तेजस्वी यादव, बच्चे सब इस शादी में पहुंचे थे। तो अब सवाल उठने लगे हैं बहुत सारे और ट्विटर पर लोग पूछ रहे हैं, क्या कुछ पूछ रहे हैं दिखाइएगा जरा। नीरज कुमार के ट्विटर यूजर लिखते हैं, lalu yadav जिसने बिहार के कुल जीडीपी का एक तिहाई लूट कर अपने परिवार के नाम कर दिया, बिहार के तीन पीढ़ियों को बर्बाद कर दिया, वही व्हीलचेयर पर चलने वाला लालू कल अंबानी के वैभव के सामने अपने पैरों पर खड़ा होकर सब परिवार झूठन साफ कर रहा था। समाजवादी अखिलेश जी महफिल में घुसने से पहले अपनी लाल टोपी उतार कर कहां छिपाए या फेंके पता नहीं। ममता दीदी तो पार्टी की रौनक ग्लैमर बढ़ाने पहुंची थी, खाओ पियो नाचो गाओ, रिटर्न गिफ्ट के लालच में सब परिवार जाओ, आया और नौकर को भी ले जाओ पर गाली मत दो। तो इस तरीके से कैसे, अ, तमाम शब्दों के साथ नवाज रहे हैं। और प्रोफेसर सुधांशु त्रिवेदी लिखते हैं, अरे भाई राजनीति का नया दौर है, अब चमचों से अंबानी का विरोध करवाएंगे, खुद अंबानी की शादी में ठुमके लगाएंगे। वाकई चमचों तुम्हारे मालिक तो सच में मास्टरमाइंड है, क्या गजब का आइडिया है, विरोध भी करेंगे और शादी का जश्न भी मनाएंगे। मिहिर झा लिखते हैं, लालू जी व्हीलचेयर पे बैठकर अंबानी के यहां भोज पर जा रहे हैं।
शुभम शुक्ला लिखते हैं, lalu yadav जी सपरिवार anant ambani की शादी में शामिल होने के लिए पटना से निकले। अब IT cell वाले देख लें जियो का बॉयकॉट और अंबानी की बढ़ती संपत्ति का विरोध कब करना है। तो इसी तरीके से जितेंद्र प्रताप सिंह लिखते हैं, पूरा लालू परिवार मुकेश अंबानी के बेटे की शादी में शामिल होने के लिए मुंबई रवाना हुआ। तेजस्वी यादव कह रहे हैं, अरे भाई निमंत्रण मिला है तो जरूर जाएंगे। आप ट्विटर पर देखिए, लालू की पार्टी के सभी नेता, खुद तेजस्वी यादव दिन भर अंबानी को गाली देते हैं, लेकिन जब पत्तल चाटने को मिलेगा, ठुमका लगाने को मिलेगा, कमर मटकाने को मिलेगा, बढ़िया व्यंजन, विदेशी स्वादिष्ट फल चाटने को मिलेगा, तब भागकर अंबानी के घर जाएंगे। और इधर दो दो रुपल्ली वाले ट्विटर ट्रॉल जिन्हें इन्हीं लोगों ने पाला, वो हाय अंबानी ने लूट लिया, हाय अंबानी ने लूट लिया कर छाती कूटते हैं और मालिक अंबानी के घर जाकर। तो इस तरीके से लोग अब विपक्ष को घेरने लगे हैं ट्विटर पर और सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर ऐसा दोहरा चरित्र क्यों? जब अंबानी को बताया जाता कि मोदी के दोस्त हैं, मोदी ने जो है बहुत कुछ किया है अंबानी जी के लिए, इसीलिए सरकार चल रही है, पीछे से फंड होता है, ऐसा है वैसा है, बहुत सारी चीजें विपक्ष के नेता कहते हैं। लेकिन क्या राहुल गांधी ने अंबानी की शादी में जाकर बड़ी गलती कर दी है? लोग ये सवाल भी पूछ रहे हैं, क्योंकि विपक्ष के तकरीबन पचानवे परसेंट नेता इस शादी में पहुंचे थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी पहुंचे थे, शंकराचार्य भी पहुंचे थे, बाबा रामदेव भी पहुंचे थे, तो जिन जिन लोगों को निमंत्रण दिया गया था सभी पहुंचे थे। लेकिन राहुल गांधी इकलौते ऐसे शख्स थे जो इस इस शादी में नहीं पहुंचे। और ऐसा कहा जा रहा है कि राहुल गांधी की तरफ से, सोनिया गांधी की तरफ से पहले ही कह दिया गया था कि वो इस शादी में नहीं जाएंगे। तो क्या राहुल गांधी ने हड़बड़ाहट में ये बड़ी गलती कर दी है, क्योंकि वो लीडर ऑफ अपोजिशन है और सबके मतलब एक तरीके से विपक्ष के मार्गदर्शक हैं। शायद हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है कि खुद ना जाकर राहुल गांधी ने विपक्षी नेताओं से जाने के लिए कहा हो या फिर उनकी विपक्षी नेताओं ने बात नहीं मानी है, जो भी कुछ रहा होगा अंदर खाने जो भी कुछ खिचड़ी पकी होगी, लेकिन उससे यह बात तो साफ हो गई है कि विपक्ष के जितने भी नेता हैं उन्होंने राहुल गांधी को ठेंगा दिखा दिया है कि भला ही आप अंबानी जी का, अडानी जी का विरोध करिए, लेकिन हम तो शादी में जरूर जाएंगे क्योंकि निमंत्रण मिला है। और राजनीति और जो कॉरपोरेट है वो तो एक साथ चलते हैं। अंबानी, मुकेश अंबानी का जो व्यापार है लगभग लगभग उत्तर प्रदेश, माफ कीजिएगा, भारत के सभी राज्यों में जो है उनका व्यापार फैला हुआ है। तमाम मुख्यमंत्रियों के साथ उनका उठना बैठना है, आना जाना है। और एक व्यापारी को यही सबसे अच्छा व्यापारी के लिए है कि वो अपने रिश्ते सबके साथ अच्छे बनाकर रखें। लेकिन राहुल गांधी का इस शादी में ना पहुंचना बहुत सारे सवाल खड़े करता है। कुछ लोग कह रहे हैं कि राहुल गांधी सत्तर साल में ऐसे पहले इंसान हैं जिन्होंने औकात दिखा दी अंबानी जी को कि हम शादी में नहीं आएंगे, हमने जो कहा है हम वही करेंगे। लेकिन इसका रिएक्शन कुछ और होता हुआ दिखाई दे रहा है। विपक्ष इस मुद्दे पर फटता हुआ दिखाई दे रहा है और विपक्ष कितनी ताकत के साथ खड़ा है, एक साथ कितनी मजबूती के साथ खड़ा है, उसकी भी पोल इस शादी के निमंत्रण ने खोल दी है। तो आपकी इस पूरी खबर पर क्या कुछ राय, कमेंट कर जरूर बताएं। नमस्कार।